यदि आप InShot एप का यूज करते हैं तो ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा आज के वीडियो में हम InShot से Watermark को रिमोव करना सीखेंगे Watermark के रहने से वीडियो थोड़ा अनप्रोफेशनल लगता है और ये मालूम चलता रहता है कि वीडियो को किस एप में बना गया है यदि आपको ये Watermark अच्छा नहीं लगता हो तो इसे आप InShot एप में हटा भी सकते हैं मुझे परसनली Watermark से कोई प्राबलम नहीं है इसलिए मैं Watermark को रखना पसंद करता हूँ मेरे दूसरे वीडियो में आपको Watermark देखने को मिल जाएगा लेकिन ये वीडियो Watermark हटाने के लिए बना गया है इसलिए मैंने इसे हटा दिया InShot बहुत अच्छी एप है और इसमें बहुत जल्दी और आसानी से काम हो जाता है प्लस इसमें बहुत सारे एफेक्स भी देखने को मिल जाते है वो भी फ्री में सिर्फ एक एड देके जिससे आप अपने वीडियो की क्वालिटी में चार चान लगा सकते हैं उसे और भी ज़दा इंटरस्टिंग बना सकते हैं यदि आपने अभी तक इंशॉट को ट्राइ नहीं किया है तो जरूर ट्राइ करके देखिएगा ये एप आपको निश्चित रूप से बहुत पसंद आएगी और यदि आप इंशॉट वीडियो एडिटर का यूज़ कर रहे हैं और नहीं चाहते कि उसमें इंशॉट लिखा हुआ आए तो ये एप आपको इसे हटाने की भी फैसिलिटी देती है वो भी बागेर पैसे खर्च किये सोचिए कितनी बड़ी बात है छोटा सा वीडियो है एंटर देखिएगा चैनल पर नहों तो प्लीज सबस्टाइब कर ले आईए चलते हैं स्क्रीन की ओड़ी चलिए इंशॉट में आ गए है हम यदि आपके पास इंशॉट ना हो तो प्लीज प्लीज स्टोर से डाउनलोड कर लीजेगा ठीक है अब हम सीखते हैं कि watermark को कैसे remove किया जाता है पहले मैं आपको दिखा दिता हूँ watermark क्या कहलाता है यदि आप नहीं जानते हो तो ठीक है ये देखी ये side में इंशॉट लिखा हुआ है ठीक है ये in case ये आपको अच्छा नहीं लगता है तो इसे हटा सकते हैं ओके तो इसके लिए आपको क्या करना होगा यहाँ पर जो ये close का निशान बना है इसे दबा दीजेगा ओके आप यह यहाँ पर क्या रहा है free remove यहाँ पर आपको एक add को देखना होगा तो हम इसे दबाते हैं add 30 seconds का आएगा 30 seconds खत्म होने के बाद जैसा यह उपर लिखा है reward granted ऐसा लिखकर आ जाएगा इसके बाद आप इस window को close कर दीजेगा यदि आप इसका pro version लेंगे तो add स्वयम हट जाएगा लेकिन यदि आप नहीं लेना चाहते है pro version तो आप add देखके हटा सकते हैं कभी आपको add देखना पड़ता है कभी नहीं देखना पड़ता है तो आप देख लीजेगा आपके फोन में किस तरह से यह react करता है ठीक है इसके बाद आप save को दबा दीजेगा इसे हम save कर लीते हैं add को close करते हैं यह add file save करते वक्त आता है यह देखी मित्रों यह है in short folder यहां हम जाते हैं यह वाली है file प्ले करते हैं यह आप देख सकते हैं file play हो रही है क्योंकि एक photo file थी इसलिए इसमें कोई भी movement आपको समाझ में नहीं आ रहा होगा यहां पर आप देख सकते हैं कि watermark यहां से remove हो चुका है ठीक है मित्रों kind master में यदि आप video editing सीखना चाहते हों तो उसके लिए यह वाली playlist जरूर चेक कर लिजगा इसमें बहुत सारे वीडियो है ठीक है मिलते हैं नए वीडियो में thank you so much keep learning and subscribe